चलो बच्चा देखो, आज बात चलेगी Copy, Cut और paste के बारे में, ठीक ना, कि cut copy paste होता क्या है, ठीक ना। तो आओ देखते हैं। सबसे पहला Copy ऑप्शन। Copy की शॉर्टकट की होती है बच्चा कंट्रोल प्लस सी, ठीक ना। हम कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस सी दबा करके भी किसी भी टेक्स्ट, ऑब्जेक्ट या पिक्चर को Copy कर सकते हैं। इसकी definition क्या होती है कि this option is used to copy one or more selected files or folder, text, object, et cetera from one location to another location, ठीक ना। कि Copy क्या होता है तो बोल सकते हैं सर किसी भी फाइल, फोल्डर, टेक्स्ट या ऑब्जेक्ट या किसी भी प्रकार के मैटर को एक स्थान से दूसरे स्थान पर रखने के लिए जिस ऑप्शन का इस्तेमाल होता है उसी को Copy के नाम से जाना जाता है, ठीक ना। नाम से क्लियर हो रहा है Copy, Copy मतलब डुप्लीकेट, ठीक ना। कि अगर हम सोचें कि किसी भी मैटर को एक स्थान से Copy करके उस मैटर को दूसरे स्थान पर रख दें, Copy करने का मतलब कि वह मैटर पहले स्थान पर भी हो और दूसरे स्थान पर भी चला जाए, तो उस प्रकार के काम को करने के लिए Copy ऑप्शन का इस्तेमाल किया जाता है। एग्जाम्पल के माध्यम से देखो, जैसे सपोज that मान लो कि हम मान लो अपने कंप्यूटर में डेस्कटॉप पर मौजूद हैं। कहां पर मौजूद हैं? डेस्कटॉप पर, ठीक है। अब डेस्कटॉप पर मान लो हमने एक डाटा नाम की फाइल बना करके रखी हुई है, ठीक है ना। अब इस डाटा फाइल को हम मान लो कंप्यूटर के भीतर लोकल डिस्क डी में मान लो इस फाइल को हम रखना चाह रहे हैं, ठीक है ना। ये जो हमारी डाटा नाम की फाइल है, इस फाइल को हम डेस्कटॉप से Copy करके लोकल डिस्क डी में रखना चाह रहे हैं। मतलब कि हम सोचें कि ये फाइल हमारे डेस्कटॉप पर भी हो प्लस लोकल डिस्क डी में भी चली जाए। तो इस प्रकार के काम को करने के लिए कंप्यूटर में Copy ऑप्शन का इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले हम इस फाइल को कर लेंगे सिलेक्ट, ठीक ना। उसके बाद कंट्रोल सी हम जो है जैसे दबाएंगे तैसे ये चीज आपकी Copy हो जाएगी। उसके बाद जहां पर इस मैटर को रखना होगा उस लोकेशन को हम ओपन कर लेंगे। मान लो हमको ये फाइल ले जाकर के रखनी है लोकल डिस्क डी में, तो हम लोकल डिस्क डी को ओपन कर लेंगे और जब लोकल डिस्क डी को खोल लेंगे तब उसके बाद बात आती है paste. Paste का मतलब कि किसी भी मैटर को उस स्थान पर रखना, ठीक ना, जिसको आप Copy या Cut किए हुए हैं। तो paste की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस we. तो जब हम लोकल डिस्क डी खोल लेंगे तो जैसे आप कंट्रोल प्लस we जैसे आप दबाएंगे तो ये मैटर आपके लोकल डिस्क डी में भी चला जाएगा और यहाँ पर ये डाटा नाम की फाइल आ जाएगी, ठीक है ना। अब इस लोकेशन को हम मतलब बोलते हैं सोर्स लोकेशन। इस लोकेशन को बोलते हैं क्या है? Source location.
सी, ठीक ना। और जहां पर ये फाइल हम ले जा ले जा करके रखते हैं उस लोकेशन को बोलते हैं टारगेट लोकेशन, ठीक ना। तो copy का मतलब होता है कि किसी भी मैटर को सोर्स लोकेशन से टारगेट लोकेशन पर ले जाकर के रखना copy कहलाता है। और वो मैटर आपके सोर्स लोकेशन पर भी होगा और जहां पर ले जाकर के रखेंगे वहां पर भी होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है आपका क्या, Cut ऑप्शन। देखो नाम से क्लियर हो रहा बच्चा, Cut. Cut की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एक्स, ठीक ना। Cut का मतलब कि एक जगह से मैटर आपका डिलीट हो जाए और जहां पर रखना चाह रहे हैं वहां पर चला जाए, तो उस ऑप्शन को जो है ले जाने के लिए हम लोग कंप्यूटर में Cut ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। जैसे यही मान लो, अब ये जो डाटा नाम की फाइल आपके डेस्कटॉप पर है, आप सोचो कि ये फाइल जो है डेस्कटॉप से मिट जाए और लोकल डिस्क डी में चली जाए, तो उसके लिए फिर हम copy ऑप्शन का इस्तेमाल करेंगे नहीं, क्योंकि अगर copy की मदद से ले जा करके रखेंगे तो मैटर यहाँ पर भी होगा और वहां पर भी होगा। तो अगर हम सोचें कि डेस्कटॉप से मैटर मिट जाए और लोकल डिस्क डी में चली जाए, तो उसके लिए हम प्रयोग करेंगे Cut ऑप्शन का, ठीक है ना। तो हम तो इस मैटर को हम कर लेंगे सिलेक्ट, और सिलेक्ट करने के बाद जैसे कीबोर्ड से आप कंट्रोल प्लस एक्स दबाएंगे ये मैटर Cut हो जाएगा। उसके बाद जहां पर आपको रखना है सी डी ई या अन्य किसी भी लोकेशन पर, उस लोकेशन को खोल लेंगे और वहां पर जैसे कंट्रोल बी मतलब आप दबाएंगे तो मैटर वहां पर paste हो जाएगा, ठीक ना। और जैसे वहां पर paste होगा तैसे ही अपने सोर्स लोकेशन से ये फाइल फिर आपकी डिलीट हो जाएगी, ठीक है ना। तो तीन ऑप्शन होता है बच्चा, Copy, Cut और paste ऑप्शन। Copy ऑप्शन की मदद से वो मैटर, जिस मैटर को आप जो है ले जाकर के दूसरे स्थान पर रखना चाह रहे हैं, वो मैटर सोर्स लोकेशन पर भी होगा और जहां पर रखेंगे वहां पर भी चला जाएगा। तो इस काम को करने के लिए copy ऑप्शन का इस्तेमाल होता है। और copy की एक सबसे बड़ी खासियत ये भी होती है कि अगर हम किसी भी मैटर को एक बार copy कर लेते हैं तो उसको बार बार जो है हम दूसरे दूसरे लोकेशन पर paste कर सकते हैं। जैसे मान लो इस फाइल को हमने copy किया, ठीक ना, अगर आप लोकल डिस्क डी में इस फाइल को रखना चाहते हैं तो डी को खोल करके कंट्रोल बी जैसे आप दबाएंगे तो ये फाइल लोकल डिस्क डी में paste हो जाएगी। फिर उसके बाद हम सोच रहे हैं यही मैटर हम लोकल डिस्क सी में भी जो है रखना चाहते हैं, फिर आप लोकल डिस्क सी खोलिए और फिर जैसे कंट्रोल बी मतलब दबाएंगे यही मैटर लोकल डिस्क सी में भी paste हो जाएगा। मतलब कि सी में paste करने के लिए फिर से आपको copy करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक ना। तो copy की सबसे बड़ी सबसे बड़ा फायदा ये भी होता है बच्चा कि अगर हम किसी भी text, file, folder, picture, object या किसी भी प्रकार के मैटर को अगर हमें अगर हम एक बार कंप्यूटर में copy कर लेते हैं तो उस मैटर को डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पर बार बार paste कर सकते हैं। कब तक? जब तक कोई दूसरी चीज copy ना की जाए, ठीक है ना।
और जो आपका Cut होता है, Cut में अगर हम एक बार किसी भी मैटर को Cut कर लिए हैं तो उसको केवल एक ही बार paste कर सकते हैं, बार बार paste नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। और paste मतलब जान ही रहे हैं कि copy या Cut किए गए मैटर को टारगेट लोकेशन पर जो है रखने के लिए जिस ऑप्शन का इस्तेमाल होता है उसी को paste के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। ये तीन ऑप्शन होते हैं बच्चा, copy, copy, cut और paste ऑप्शन, ठीक है ना। तो इतनी सारी चीजें चेक कर लेना बच्चा। आज के लिए बस इतना ही, that's all.